Hey guys, welcome to my YouTube channel. तो ये हमारा ninth episode free affiliate marketing series का, जहां पर मैं आपको फ्री में एफिलिएट मार्केटिंग सिखा रहा हूं। जो लोगों ने पुराने एपिसोड्स नहीं देखे हैं, लाइन वाइज मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप लोग जाके देख सकते हो। वो देखना ज़रूरी है गाइस, तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि आज हम क्या करने वाले हैं। ओके, सो आज के नाइन्थ एपिसोड में मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप गूगल एड कैंपेन क्रिएट कर सकते हो अपने एफिलिएट प्रोडक्ट के लिए, जो भी आप प्रमोट करना चाहते हो। इन शॉर्ट, हम जो है आज ऐड क्रिएट करने वाले हैं गूगल एड्स पर। तो चलिए चलते हैं हमारी स्क्रीन पर। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैं गूगल एड्स पर लॉगिन कर चुका हूँ। आप लोग भी लॉगिन कर लो और आपका जो भी प्रोडक्ट है जिसका आपने लैंडिंग पेज बनाया है उसे यहाँ पर ऐसा साइट में ओपन कर लो। ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये मैंने ओपन कर लिया हूँ। आज मैं ये प्रोडक्ट प्रमोट करने वाला हूँ क्लिक वेल्थ सिस्टम, जैसे कि मैंने आप लोग को पिछली वीडियोज़ में बताया था। आप लोग ने जो प्रोडक्ट सेलेक्ट किया उसका लैंडिंग पेज ऐसा ओपन करके रख लो, बिकॉज इसकी हमें अभी ज़रूरत पड़ने वाली है। ओके, तो चलिए चलते हैं गूगल एड्स पर। और जब आप लोग गूगल एड पर आ जाओगे तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है न्यू कैंपेन पर। हम जो है न्यू कैंपेन क्रिएट करने वाले हैं, तो न्यू कैंपेन पे मैं क्लिक करता हूँ, आप लोग भी क्लिक कर लो। और यहाँ पर अगेन आपको क्लिक करना है न्यू कैंपेन पर। ठीक है, जब आप न्यू कैंपेन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस आने वाले हैं। ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं सेल्स, लीड, वेबसाइट ट्रैफिक और भी काफ़ी कुछ। अब देखो ये सब के बारे में इन फ्यूचर मैं जो है गूगल एड पर पूरा डिटेल वीडियो लाऊंगा कि एग्जैक्टली गूगल एड क्या है, कैसे काम करता है, ये सेल्स, लीड, वेबसाइट ट्रैफिक ये सब क्या है। ठीक है, बट फिलहाल आज का जो टॉपिक है वो ये है कि गूगल एड्स की मदद से हम लोग एफिलिएट प्रोडक्ट कैसे प्रमोट कर सकते हैं। तो मैं इतना डीप में नहीं जाऊंगा बिकॉज अभी हमें ये सब चीज़ों का इतना कुछ काम नहीं है। सिंपली आप लोग को क्लिक करना है create a campaign without a goal. ठीक है, इस पर आप लोग क्लिक करो। कई लोग वेबसाइट ट्रैफिक पे भी जाते हैं, आप लोग जा सकते हो, ठीक है, ये वाला, बट मैं रिकमेंड करूँगा इस पर क्लिक करो। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, जैसे कि search, performance max, display, shopping, ये सब ना ऐड के टाइप से, ठीक है, वीडियो यानी कि यूट्यूब ऐड, ये सब आप चला सकते हो। बट फिलहाल आज जो हम ऐड रन करने वाले हैं वो सर्च पर करेंगे। मतलब कि जब भी कोई गूगल पर जाके हमारे प्रोडक्ट का नाम डालता है तो उसे हमारी ऐड दिखाई देना चाहिए। यानी जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये मेरा प्रोडक्ट है, ठीक है, जिसे मैं प्रमोट कर रहा हूँ। तो जब भी कोई गूगल पर जाएगा ना, इसे सर्च करेगा तो उसे हमारी ऐड दिखाई देनी चाहिए यहाँ पर टॉप पर, ठीक है, ताकि वो वहाँ से परचेस करे और हमें कमीशन मिले। तो यहाँ पर आते हम लोग और यहाँ पर सिंपली आपको सिलेक्ट करना है सर्च। सून मैं ये सब भी आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे यूज़ करना है। ओके, बट फिलहाल सर्च पर क्लिक करना है आपको। सर्च पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा पेज व्यूज़, परचेस, ये कन्वर्जन है। मैंने आप लोगों को पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि कैसे आप पेज व्यूज़ और परचेस का कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हो। तो भाई पुरानी वीडियोस इसलिए मैं कह रहा हूँ, जो लोगों ने नहीं देखे आप लोग देख लो। तो सिंपली अब हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर जब आप क्लिक करोगे तो आप लोग को यहाँ पर तीन ऑप्शन आएंगे, वेबसाइट विजिट्स, फ़ोन कॉल्स और ऐप डाउनलोड्स। देखो हम कोई एप्लीकेशन तो प्रमोट नहीं कर रहे, ना ही हमें फ़ोन कॉल चाहिए कि लोग हमें कॉल करें। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए सेल्स। सेल्स का एक ही आपके प्रोडक्ट की, हमारे प्रोडक्ट की, इसकी। तो हम क्या करेंगे, हमने बनाई है वेबसाइट, तो हम क्या सिलेक्ट करेंगे, वेबसाइट विजिट्स। हम चाहते हैं कि विजिटर्स आए हमारी वेबसाइट पर ताकि वो लोग परचेस करें।
जब आप वेबसाइट विजिट पर क्लिक करोगे ना तो आप लोग को यहाँ पर लिंक डालने के लिए कहा जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर आइए, आपने जो लैंडिंग पेज बनाए हो ना उसके यूआरएल को कॉपी कर लीजिए। मैंने ये कॉपी कर लिया और यहाँ पर सिंपली आप लोग को पेस्ट करना। पेस्ट करने के बाद आपको अपने कैंपेन का नाम डालना है। देखो जब भी आप कैंपेन का नाम डालते हो ना, सोच समझ कर डालो, मतलब हो सके तो आप जो प्रोडक्ट प्रमोट करने वाले हो उसी का नाम डालो। बिकॉज क्या होता है ना कि जब आगे जाके आप बहुत सारी एड रन कर चुके होगे ना तो आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे कि आपने कौन से कैंपेन में कौन सी एड रन किए थे, कौन से प्रोडक्ट की। तो अगर मैं ये कैंपेन नेम को हटा देता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर जाता हूँ, इसे कॉपी करता हूँ क्लिक वेल्थ सिस्टम, बिकॉज मैं ये प्रमोट करने वाला हूँ। इसे मैंने कॉपी किया और यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा। तो अब इससे मुझे क्या समझ में आएगा कि जो मैं कैंपेन बना रहा हूँ ना, इसमें मैंने क्या प्रमोट किया हूँ, क्लिक वेल्थ सिस्टम। मैं यहाँ पर आगे 2022 डाल देता हूँ, या आप डेट भी डाल सकते हो, आपकी मर्जी। तो मैंने नाम डाल दिया, ये नाम से ऐसा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, बट आपको याद रहेगा कि आपने कौन सा कैंपेन क्रिएट किए थे। सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ पर स्टार्ट न्यू का अगर आपको ऑप्शन आता है तो स्टार्ट न्यू पर क्लिक करो। सो गाइस, जैसे ही आप लोग आगे बढ़ते हो आपको जो सबसे पहला ऑप्शन आएगा वो आएगा बिडिंग का, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या सिलेक्ट करना है आइए देखते हैं। देखो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आएंगे, जैसे कन्वर्जन्स हो गया, क्लिक्स हो गया, इंप्रेशन शेयर हो गया, बट ये सब पर आपको क्लिक नहीं करना है। आप लोग को सिंपली जाना है यहाँ पर। देखो एफिलिएट प्रोडक्ट के हिसाब से कौन सी सेटिंग बेस्ट है ना गाइज, मैं आप लोग को वही बता रहा हूँ। ओके, तो आप लोग को यहाँ पर जाना है, select a bid strategy directly, ठीक है, इस पर जाओ। इस पर जाने के बाद आप लोग दो चीज़ सिलेक्ट कर सकते हो, या तो मैक्सिमाइज कन्वर्जन्स, या तो आप लोग मैक्सिमाइज कन्वर्जन सिलेक्ट करो, या तो मैनुअल सीपीसी। अब ये दोनों का मतलब क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मैक्सिमाइज कन्वर्जन में क्या होता है कि गूगल जो है ना सीपीसी अपने हिसाब से चूज करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मैटिकोर प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है, तो जब आप उसके एड रन करोगे ना तो हो सकता है गूगल आपका सीपीसी यानी कि कॉस्ट पर क्लिक, हो सकता है वो पाँच सौ रुपये काट ले, हो सकता है वो हज़ार रुपये काट ले, वो उसके हिसाब से काटेगा, बस वो ट्राई करेगा कि आपको वो रिजल्ट ला के दे। तो देखो जब भी कोई आपकी वेबसाइट पे क्लिक करेगा ना तो आपके कितने भी पैसे कर सकते हैं, हो सकता है वो दो सौ हो, चार सौ हो, पाँच सौ हो, वो गूगल अपने हिसाब से करेगा। बट अगर आप लोग मैनुअल सीपीसी पे क्लिक करते हो ना तो इस पे क्या होगा, इसमें आप गूगल को बोल दोगे कि देखो मैं जो है ना पाँच सौ रुपये सीपीसी से ज़्यादा नहीं दूंगा, पाँच सौ मेरा लास्ट है, इसके ऊपर मेरे पैसे काटना ही नहीं है। मतलब यूँ समझ लो अगर सीपीसी हज़ार चल रहा है तो फिर गूगल ऐड आपकी ऐड को नहीं दिखाएगा। तो आप अपने कॉस्ट को थोड़ा कंट्रोल में रखोगे। बट मैं रिकमेंड करूंगा सबसे पहले आप लोग को मैक्सिमाइज कन्वर्जन सिलेक्ट करना है। पहले दो तीन दिन देखो कि आपको सीपीसी क्या आ रहा है। जैसे कि मैक्सिमाइज कन्वर्जन अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ और मेरे प्रोडक्ट पे जो सीपीसी का कॉस्ट आ रहा है वो आ रहा होगा समझो पाँच सौ रुपया, और कई बार वो हज़ार हो जा रहा है, डेढ़ हज़ार हो जा रहा है, तो मुझे पता है कि भाई पाँच सौ रुपये से मैं जो है ना, तो मैं क्या करूँगा उसके बाद मैं ये वाला कैंपेन क्रिएट करूँगा मैनुअल सीपीसी वाला, और यहाँ पर मैं जो है ना गूगल से कह दूंगा कि पाँच सौ रुपये से ज़्यादा मैं नहीं दूंगा। तो होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ।
इतना अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, शॉर्ट में कहता हूँ, सिंपली आप लोग मैक्सिमाइज कन्वर्जन पे चले जाओ। क्योंकि देखो अगर आप लोग एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो ना तो आपको बजट चाहिए, और कोई भी प्रोडक्ट को प्रमोट करने से पहले उसकी बीडिंग कैसे चेक करना है गूगल कीवर्ड प्लानर पे मैंने आप लोग को बता चुका हूँ। तो आप लोग मैक्सिमाइज कन्वर्जन पे जाइए। सो गाइस हो सकता है आप लोग थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होगे, जब आप लोग ये सब रन करोगे ना आप लोग खुद समझ में आ जाएगा कि आखिर ये चीज़ें क्या है। अब मैक्सिमाइज कन्वर्जन आपको कब सिलेक्ट करना है, जब आपके प्रोडक्ट पे ज्यादा कंपटीशन नहीं होगा, ठीक है, तब आपको मैक्सिमाइज कन्वर्जन सिलेक्ट करना है। लेकिन अगर आपके प्रोडक्ट पे बहुत ज्यादा कंपटीशन है तो आपको मैक्सिमाइज कन्वर्जन सिलेक्ट नहीं करना है। वो इसीलिए बिकॉज गूगल जो है ना बिंदास आपके पैसे खर्च करेगा। मतलब हो सकता है वो सीपीसी दो हज़ार रुपये खर्च कर दे, डेढ़ हज़ार रुपये कर दे, कुछ भी करेगा, उसको बस मतलब होगा रिजल्ट लाने से। तो वहां पर आप लोग को मैनुअल सीपीसी सिलेक्ट करना है और कह देना गूगल से कि भाई मैं जो है ना सीपीसी हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं दूंगा, तो बेस्ट है। बट मेरा जो प्रोडक्ट है क्लिक वेल्थ सिस्टम, उसमें कंपटीशन ना के बराबर है फिलहाल, तो मैं मैक्सिमाइज कन्वर्जन सिलेक्ट कर सकता हूँ बिकॉज मुझे मालूम है गूगल पाँच सौ रुपये सीपीसी से ज़्यादा जा ही नहीं पाएगा इसमें, तो मैं मैक्सिमाइज कन्वर्जन सिलेक्ट करूंगा। लेकिन अगर आप लोग मैनुअल सीपीसी सिलेक्ट करते हो ना तो आपको यहाँ पर ऑप्टिमाइज फॉर कन्वर्जन पे क्लिक करना है, ठीक है, मतलब ये टिक होना चाहिए और ये भी टिक होना चाहिए। तो मैं मैक्सिमाइज कन्वर्जन पे वापस आ जाता हूँ। अगर आप बिगिनर हो तो मैक्सिमाइज कन्वर्जन ही रखिए और नेक्स्ट पर मैं क्लिक करता हूँ। जब आप नेक्स्ट पर जाते हो तो यहाँ पर आपको ये दो ऑप्शन आएंगे, इसे अनटिक कर दो, ठीक है। अब गाइस देखो ये सब क्या है, ये मैं जो है ना इन फ्यूचर होप्स हो एक वीडियो लाऊंगा पूरा गूगल एड पर कि एग्जैक्टली गूगल एड्स क्या है, कैसे काम करता है, ये सब क्या है, वो सब मैं आपको उसी वीडियो में बताऊँगा। बट फिलहाल मैं एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहा हूँ और वही आपको सिखा रहा हूँ। तो बस शॉर्ट में मैं आप लोग को समझाता हूँ। नीचे आपको जाना है, यहाँ पर आपको अपनी लोकेशन सिलेक्ट करना है जहाँ पर आप एड रन करने वाले हो, ठीक है। लोकेशन ऑप्शन पे जाइए, यहाँ पर आप लोग सेकंड ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हो, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पर आपको आना है एंटर अनदर लोकेशन पर। देखो मैं clickbank का प्रोडक्ट प्रमोट कर रहा हूँ। अब आप जो भी प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो पहले वो देख लो कि वो इंडिया के लिए है या बाहर के लिए। मैं clickbank का प्रमोट कर रहा हूँ तो मुझे मालूम है कि वो इंडिया में जल्दी सेल नहीं होगा। वो कहाँ होगा मैंने आप लोगों को बताया, वो चार कंट्रीज है, यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा। यहाँ से ही सबसे अच्छे रिजल्ट्स आते हैं एफिलिएट मार्केटर्स को, तो हमेशा हम लोग इसीलिए ये चार कंट्री को सिलेक्ट करते हैं। तो आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा आप लोग ये चार कंट्री सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। अब वो चार कंट्री में से भी आपको कौन से सिलेक्ट करना है वो मैंने पिछली वीडियोस में आप लोग को सब बता चुका हूँ। जहाँ पर सर्च वॉल्यूम अच्छा होगा और जहाँ पर सीपीसी कम होगा उस कंट्री को आपको सिलेक्ट करना है। फिलहाल मैं चारों कंट्री को सिलेक्ट करूँगा, तो एंटर अनदर लोकेशन पर जाके मैं यहाँ पर सर्च करूँगा यूनाइटेड स्टेट्स और टारगेट पर आपको क्लिक करना है। तो ये आ गया यूएस। ऐसी ही मैं यूनाइटेड किंगडम डालूंगा। देखो मेरा जो सर्च वॉल्यूम है ना मेरे प्रोडक्ट का वो काफ़ी कम है, इसलिए मैं चारों कंट्री को टारगेट कर रहा हूँ कि हाँ भाई मुझे व्यूज़, मुझे इंप्रेशंस और मुझे क्लिक्स अच्छे आएंगे।
मैं यूके सिलेक्ट करता हूँ, ऐसे ही मैं यहाँ पर कनाडा करूँगा। मैंने चारों कंट्री को सिलेक्ट कर लिया हूँ। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आते हैं हम, और नीचे आने के बाद यहाँ पर लैंग्वेजेस में आप कुछ भी डाल सकते हो, हिंदी, उर्दू, जो आप चाहे। हम कहाँ प्रमोट कर रहे हैं, हम बाहर फॉरेन कंट्री में प्रमोट कर रहे हैं, और वहाँ कौन सी लैंग्वेज चलती है मैक्सिमम, इंग्लिश। तो इंग्लिश ऑलरेडी यहाँ पर है, सिलेक्ट किया हुआ है, बट नहीं है तो आप लोग यहाँ पर ऐसा इंग्लिश डालना, टाइप करना, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर इंग्लिश आपको सिलेक्ट करना है। मोर सेटिंग पर आपको जाना है। मोर सेटिंग पर एड रोटेशन पर मैं क्लिक करता हूँ। देखो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसे ऐसे के ऐसे ही रहने दो, प्रीफर बेस्ट परफॉर्मिंग एड्स। फिर अगेन मैं मोर सेटिंग पर जाता हूँ और यहाँ पर स्टार्ट और एंड डेट, ये क्या होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो मैं जिस समय कैंपेन को क्रिएट कर रहा हूँ, आज है 11 जुलाई, जिससे कि आप लोग देख सकते हैं। तो कैंपेन जो है ना वो मेरा 11 जुलाई से स्टार्ट होगा, बट एंड कब होना चाहिए वो मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ यहाँ से कि भाई मैं जो है ना चाहता हूँ कि मेरा जो कैंपेन है, मेरी जो एड है वो 16 तारीख तक ही चले, 16 जुलाई तक ही चले। तो जैसे ही 16 जुलाई आएगा ना, मेरा कैंपेन, मेरी जो एड है ऑटोमेटिक गूगल ऑफ कर देगा। बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप नन पर क्लिक करो, आपकी मर्जी, आपको अपना कैंपेन जितना चलाना है, जब तक वो प्रॉफिट देगा उस कैंपेन को चलाते रहो। जिस दिन आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं अब आपका कैंपेन आपको प्रॉफिट नहीं दे रहा है, उस दिन आप अपने कैंपेन को स्टॉप कर दो, सिंपल। लेकिन ध्यान में रखिए कभी भी एटलीस्ट 2 से 3 दिन आपको अपनी ऐड को रन करना है। अगर जब तक भी एक भी सेल आपको नहीं आती है तब आप उस ऐड को, उस कैंपेन को स्टॉप कर दो, बिकॉज आपने या तो प्रोडक्ट गलत चूज़ किए हो या तो आपका लैंडिंग पेज अच्छा नहीं है। तो मैं यहाँ पर नन ही रहने दूंगा, ठीक है। अब मैं अगेन मोर सेटिंग पर जाता हूँ। अब यहाँ पर क्या है, एड शेड्यूल। देखो एड शेड्यूल क्या होता है, यहाँ पर हम गूगल को टाइमिंग बताते हैं कि हमारी ऐड जो है ना इतने बजे से इतने बजे तक ही रन करना है। यानी कि सुबह 7 बजे से, इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो सुबह 7 से लेकर रात के 2 बजे तक ही मेरी ऐड रन होना चाहिए। फिर उसके बाद मेरी ऐड को स्टॉप कर देना। वो इसीलिए बिकॉज मुझे मालूम है कि इंडिया में लोग 6-7 बजे उठ जाते हैं, ठीक है, ऑन एवरेज, और रात में 2 बजे तक के सो जाते हैं। सबका टाइमिंग अलग होता है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। ज़बरदस्ती रात में ऐड रन करके मतलब नहीं है, तो मैं 7 से 2 ही रखूँगा। अब आपने सिलेक्ट किए हो बाहर की कंट्री यानी कि यूएस, यूके, तो आप वहाँ के हिसाब से अपना टाइमिंग सिलेक्ट कर लेना। यूएस के लिए मैं आप लोग को बताता हूँ क्या सिलेक्ट करना है। जैसे कि देखो यहाँ पर आप जो भी सिलेक्ट करोगे ना वो इंडियन टाइमिंग के हिसाब से करना, बिकॉज यहाँ पर लिखा है देखो based on account time zone India standard time. तो आपको यहाँ के टाइमिंग के हिसाब से सिलेक्ट करना है यूएस का टाइम, यूके का टाइम। यहाँ पर इंडिया में जब रात होती है ना तो यूएस में दिन होता है। तो मैं क्या सिलेक्ट करूँगा, ऑल डेज पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक और ऐड कर दो, ठीक है। यहाँ पर और भी ऑप्शन आएंगे मंडे टू फ्राइडे, वो आप पर डिपेंड करता है आप रखना चाहते हो। मैं ऑल डेज पर जाऊँगा। यहाँ पर मैं टाइमिंग क्या रखूँगा इंडिया के हिसाब से, मुझे रात का टाइमिंग रखना है। रात में 8 बजे से हम रख सकते हैं। अब इसमें जो है ना 24 घंटे के हिसाब से टाइम चलता है, यानी कि यहाँ पे रात के 8 कब बजेंगे, 20 पे, ठीक है। तो मैं जाता हूँ नीचे, यहाँ पर मैं 20 को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है।
तो ये आठ बजे से लेके, ये आठ हो गया, ठीक है, रात के आठ, तो रात के आठ बजे से लेके बारह बजे तक और फिर बारह बजे से लेके सुबह के दस बजे तक, ठीक है। तो गाइस मैंने क्या किया, मैंने गूगल को बताया कि इंडियन टाइमिंग के हिसाब से मेरी ऐड कब रन करना, रात के आठ बजे से लेके सुबह के दस बजे तक। मतलब क्या हो गया, यूएस में सुबह से लेके रात तक की मेरी एड रन होगी, सिंपल। अब आप यहाँ पर अपने हिसाब से डाल देना यूके यूएस, जो भी आप टाइमिंग डालना चाहते हो, ठीक है। अब मैं मोर सेटिंग पर जाता हूँ, अब और कुछ रह गया नहीं, अब सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब गाइस मेन टॉपिक कीवर्ड्स, मैंने कीवर्ड पे पूरा एक वीडियो बनाया हूँ, जो लोगों ने नहीं देखे जाके देख लो भाई कीवर्ड क्या होता है, कैसे कीवर्ड को फाइंड करना है वो भी मैंने बता दिया हूँ। तो इस वीडियो में मैं नहीं बताने वाला हूँ गाइस, ठीक है। कीवर्ड आप लोग सिलेक्ट कर लेना मेरे वीडियो को देख के। यहाँ पर आपका यूआरएल आएगा, इसे आप लोग रिमूव कर देना और जो भी सजेशन कीवर्ड्स ऑटोमेटिक आ चुके हैं इसे भी आप लोग डिलीट कर देना। अब आप लोगों को अपना खुद का कीवर्ड बनाना है, मैंने मेरी पिछली वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ, बट अगेन मैं फास्ट में यहाँ पर आपको बना के दिखा देता हूँ। कीवर्ड बनाने के लिए टूल्स एंड सेटिंग्स पर जाओ, कीवर्ड प्लानर पर जाओ और यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट के लिए कीवर्ड को सर्च करना है। ये सारा कुछ मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूँ कि कैसे करना है आपको। यहाँ पर डिस्कवर न्यू कीवर्ड, यहाँ पर मैं कंट्री, कंट्री में डाल देता हूँ यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। मैं चारों कंट्री को टारगेट कर रहा हूँ तो मैं चारों ही डाल दूंगा, ठीक है। सेव करता हूँ, यहाँ पर मेरा क्लिक वेल सिस्टम प्रोडक्ट और ये सर्च पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से मैं कुछ कीवर्ड्स निकाल लेता हूँ। मैंने सो गाइस ये मैंने कुछ कीवर्ड्स निकाला हूँ। अब जो है ना मैं कुछ अलग से बाय कीवर्ड्स खुद से लिख लूँगा मैं, ठीक है। आप लोग निकाल लेना अपने हिसाब से। इसे मैं कॉपी करता हूँ, बाय क्लिक वेल सिस्टम। तो ये मेरे कुछ कीवर्ड्स तैयार हो गए हैं, मैं कॉपी करूँगा और वहीं इस वेबसाइट पर आऊँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा। एग्जैक्ट मैच मैं यूज़ करने वाला हूँ, पिछली वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था। Exact match, make keyword list, ये सबको कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। अब आपको आ जाना है गूगल पर और गूगल पर आने के बाद तो ये जो है मेरे कुछ कीवर्ड्स हैं, मैं इसे कॉपी करूँगा, ठीक है, और सिंपली यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। ओके, सो मुझे यहाँ पर कुछ बता देगा कि भाई मुझे सीपीसी क्या आने वाला है वगैरह वगैरह, देख लेते हैं। ये लोड हो रहा है। ओके, सो इसकी इनफ इन्फॉर्मेशन नहीं है बिकॉज अब ये कुछ ज़्यादा सर्च नहीं कर रहे लोग। एनीवेज, तो आप लोग यहाँ पर अपना कीवर्ड पेस्ट कर दो, ठीक है। पेस्ट करने के बाद आप लोग को आना है ऐड पर और यहाँ पर आपको अपना यूआरएल डालना है, ठीक है। तो मैं वही अपने इस लैंडिंग पेज के यूआरएल को कॉपी करूँगा और यहाँ पर ऑलरेडी पेस्ट किया हुआ है, बट अगेन मैं आप लोगों को बता दूँ, देखो इसे कट करो और यहाँ पर पेस्ट कर दो, ठीक है। ये फाइनल यूआरएल क्या है, मतलब कि जब भी आपकी कोई ऐड पर क्लिक करेगा ना तो वो इस वेबसाइट पर आएगा, ठीक है। देखो गाइस अब पाथ क्या होता है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पर गौर से देखोगे तो क्या लिखा है, W W W dot genuine reviews dot info slash के आगे अगर आप लोग कुछ भी लिखना है, कुछ भी आप लोग लिख सकते हो। देखो उससे आपका यूआरएल चेंज नहीं होगा, ये जस्ट यूजर को दिखाएगा, कस्टमर को दिखाएगा ये वेबसाइट का यूआरएल ये है। रियलिटी में वेबसाइट का यूआरएल ये होने वाला है, फाइनल यूआरएल। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर डालता हूँ A B C D E F G, चलो तो देखो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा A B C D F G. एक सेकेंड ये लोड हो रहा है, देख सकते हैं आप लोग। तो यूज़र को क्या दिखाएगा, कस्टमर को दिखाएगा W W W dot genuine reviews dot info slash A B C D F G.
आप लोग यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हो, रिव्यू डाल सकते हो, बाय नाउ डाल सकते हो, जो आपको डालना है आप लोग डाल सकते हो। ओके, देखो मेरा ऑलरेडी जेन्युइन रिव्यूज़ रिव्यूज़ मेरे डोमेन में है, वो नाम मेरे डोमेन में है, तो मैं यहाँ पर डिस्प्ले पाथ में कुछ भी नहीं डालूंगा। बट अगर आप लोग प्रोडक्ट के नाम पे ले रहे हो, जैसे कि मेडिकोर या एक्जीप्योर, अगर आप एक्जीप्योर प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो तो आपका यूआरएल क्या होगा, समझो W W W dot Exipure dot com या डॉट इन डॉट इन, तब आप लोग स्लैश के आगे ना रिव्यूज़ लिख दो, यहाँ पर आप लोग रिव्यूज़ लिख दो, तो उससे ना लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ इसका जो डोमेन है वो एक्जीप्योर है, स्लैश रिव्यूज़, इसका मतलब इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मुझे जो है रिव्यू दिखाई देगा उस प्रोडक्ट का। ओके, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर रिव्यू लिख के आ गया। अब नीचे आता हूँ, यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें कट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है शो ओनली इन पोजीशन वन, इस पर क्लिक करना, फिर यहाँ पर क्लिक करना शो ओनली इन पोजीशन टू, फिर उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना शो ओनली इन पोजीशन थ्री। ये क्या मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखो ये है पोजीशन वन, देखो ये है आपकी पहली हेडलाइन, ये है दूसरी हेडलाइन, ये है तीसरी हेडलाइन, पहली दूसरी तीसरी। तो हमने क्या किए, गूगल जो है ना आपकी हेडलाइन को आगे पीछे करते रहता है। अगर आप पिन नहीं करोगे, हमने पिन कर दिए वन टू थ्री, मतलब कि हमारी हेडलाइन वन हेडलाइन वन ही रहेगी, हेडलाइन टू हेडलाइन टू ही रहेगी और हेडलाइन थ्री हेडलाइन थ्री ही रहेगी। अगर हम पिन नहीं करेंगे तो वो हेडलाइन थ्री को कभी पहले दिखाएगा, हेडलाइन टू को कभी पहले दिखाएगा, वो आगे पीछे करते रहेगा गूगल, जो कि अच्छी बात नहीं है। अब आपको हेडलाइन कैसे ढूंढना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। आपको आई सर्च फ्रॉम पर जाना है, कंट्री में यूएस सेलेक्ट करना है या आप जो भी कंट्री टारगेट करने वाले हो, इंग्लिश, और यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट का नाम डालना है। मेरे प्रोडक्ट का नाम क्या है, क्लिक वेल्थ सिस्टम। तो देखते हैं इस पर कोई ऐड रन कर रहा है क्या। सर्च पर क्लिक करना है, ठीक है, यहाँ पर कुछ ऐड रन हो रही है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आपको सिंपली ना बस किसी का भी कॉपी करना है और थोड़ा बहुत चेंजेस कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं आता हूँ, इसका मैं कॉपी करता हूँ क्लिक वेल्थ सिस्टम रिव्यू। यहाँ पर आता हूँ, पहली हेडलाइन में मैं डाल दूंगा क्लिक वेल्थ सिस्टम रिव्यू, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आप थर्टी वर्ड्स ही डाल सकते हो, ठीक है। दूसरी हेडलाइन पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, अगेन यहाँ पर आइए, देखिए इसने क्या लिखा है, best affiliate marketing program question mark, हम ये भी लिख सकते हैं, आ, या तो कुछ और है क्या। ओके, तो अब मैं यहाँ पर अपने मन से डालता हूँ, लेकिन आप जब कोई अच्छे प्रोडक्ट को प्रमोट करोगे ना जो काफ़ी वायरल चल रहा है, तो फिर ना आपको यहाँ पर बहुत सारी ऐड दिखाई देगी, ठीक है। उनमें से अच्छी अच्छी हेडलाइन को पिक करो। देखो यहाँ पर तीन चार देखो ऐड को, जो अच्छी हेडलाइन लगेगी ना, जैसे ये अच्छी हेडलाइन है इसको कॉपी कर लो, फिर दूसरी जगह से कुछ दूसरी हेडलाइन कॉपी कर लो, तीसरी जगह से कुछ तीसरी हेडलाइन कॉपी कर लो, ऐसी तीन हेडलाइन आपको कॉपी करना है और चेंजेस कर देना अपने हिसाब से। फिलहाल मैंने एक हेडलाइन कॉपी किया, दूसरी मैं अपने हिसाब से बनाता हूँ, जैसे कि स्कैम और legit question mark, read before buying. यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हैं मेरी हेडलाइन वन क्या हो गई, क्लिक वेल्थ सिस्टम रिव्यू, ठीक है। अब ये आगे पीछे नहीं होगा, अगर हम पिन नहीं करते ना तो ये रीड बिफोर बाइंग फर्स्ट पे आ जाता, गूगल अपने हिसाब से चेंज करता, बट मैं नहीं चाहता हूँ, मैंने पिन कर दिया। पहली हेडलाइन क्या है हमारी, क्लिक वेल्थ सिस्टम रिव्यू, दूसरी क्या है स्कैम और लेजिट, तीसरी रीड बिफोर बाइंग, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग कितना अट्रैक्टिव लग रहा है ये हेडलाइन, ठीक है। अब यहाँ पर एक और एक हेडलाइन लिखी हुई है, मैं इसे डिलीट कर दूंगा, रिमूव कर दूंगा।
ठीक है, हमारी हेडलाइन गाइस तैयार हो गई। आप लोग भी अपनी हेडलाइन तैयार कर लो, मैंने आप लोगों को बता दिया। हेडलाइन आप लोग बिंदास कॉपी कर सकते हो, बस ट्राई करना कि थोड़ा डिफरेंट हो। अब देखो मुझे यहाँ पर जगह नहीं मिल रही है, अदरवाइज मैं जो है ना क्लिक वेल सिस्टम रिव्यू 2022 लिखता। अगर आपके प्रोडक्ट का नाम छोटा है ना, जैसे एक्जीप्योर, तो एक्जीप्योर रिव्यूज 2022 लिखना। उससे क्या होगा, हम अभी 2022 में जी रहे हैं। देखो अगर आप कोई प्रोडक्ट परचेस करने वाले होगे तो आप रिव्यू कब का देखोगे, 2021 का, 2020 का नहीं ना, 2022 का। तो जब आप 2022 लिखोगे ना तो वो काफ़ी अट्रैक्टिव हो जाएगा। तो आप प्लीज़ हो सके तो 2022 लिख देना, वो आप पर डिपेंड करता है। अब हेडलाइन डालने के बाद गाइज हमें जो है ना ये देख सकते हैं आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन कहते हैं इसे, मेटा डिस्क्रिप्शन, हमें ये डालना है। तो अगेन मैं यहाँ से सब कुछ हटा दूंगा और यहाँ पर सिर्फ हमें नंबर टू तक ही पिन करना है, नंबर टू। अब डिस्क्रिप्शन भी सेम वैसी कॉपी करना है, यहाँ पर आओ, सर्च करो, यहाँ पर आओ, ठीक है। सर्च करने के बाद इसमें से देख लो क्या अच्छा लग रहा है, किसका डिस्क्रिप्शन अच्छा लग रहा है, क्या इसका डिस्क्रिप्शन अच्छा है, क्या इसका डिस्क्रिप्शन अच्छा है। देखो जो लोग ऐड चला रहे होगे ना उन्हीं का डिस्क्रिप्शन और हेडलाइन आपको कॉपी करना है। नॉर्मली भी आप लोग कॉपी कर सकते हो यहाँ से, हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन सोच समझ कर डालना। अगर आपका एफिलिएट प्रोडक्ट आपको अलाउ करता है स्कैम वर्ड यूज़ करना तभी करना, अगर वो अलाउ नहीं करता है तो आपका गूगल एड अकाउंट और clickbank सस्पेंड हो जाएगा। ओके ओके मुझे ये अच्छा लग रहा है, it is a training program for generating money online through affiliate marketing. तो मैं इसे कॉपी करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा, पेस्ट कर दूंगा। तो आप लोग देख सकते हैं ये पेस्ट हो गया। अब मैं जाता हूँ अगेन यहाँ पर, एक सेकेंड, यहाँ पर और कुछ और अच्छा देख लेता हूँ। देखो यहाँ पर लिखा है मैथ्यू, ठीक है, click well system scam promise to help you generate ten K dollar per month. मैं इतना कॉपी करता हूँ, इससे क्या होगा, थोड़ा अट्रैक्टिव लगेगा, मतलब कि भाई दस हज़ार डॉलर क्या हम इस प्रोडक्ट से कमा सकते हैं, ऐसा कुछ। यहाँ पर भी देखो लिमिट जो है नाइन्टी की है, तो आप लोग नाइन्टी के ऊपर नहीं जा सकते हो, ठीक है। मेरा एट्टी एट्टी हो गया। अब आप लोग रीड करो, it is a training program for generating money online through affiliate marketing. Matthew Tanks click well system scam promise to help you generate ten K dollar per month. उसके बाद देखो ये ऐड यूआरएल ऑप्शन ऐसा कुछ भी नहीं है, सिंपली आप लोग को डन करना है। वो सब काफ़ी एडवांस चीज़ें हैं, फिलहाल आप लोग को ये सब में नहीं जाना है। डन पर क्लिक करो और हमारी एड गाइस बन गई, डन। सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करो। हमने कीवर्ड भी बना दिए, मतलब कि एड ग्रुप बना दिए। अब आप लोग अलग अलग एड ग्रुप भी बना सकते हो, उसके लिए एडवांस मैं एक और वीडियो लाऊंगा हो सके तो, इस सीरीज़ में तो नहीं, लेकिन आगे जाके जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप मल्टीपल एड ग्रुप्स बना सकते हो। ये हो गया एक एड ग्रुप वन, जहाँ पर मैं जो है ना सिर्फ रिव्यू वालों को टारगेट कर रहा हूँ, मतलब जो लोग रिव्यू सर्च करके आ रहे हैं। और दूसरा एड ग्रुप बनाऊंगा जहाँ पर मतलब कि एक ही कैंपेन में हम दो ऐड चलाने वाले, एक वो जहाँ पर लोग रिव्यू सर्च करेंगे तो हमारी ऐड दिखाई देगी, और एक वो जहाँ पर लोग बाय सर्च करेंगे तो हमारी ऐड दिखाई देगी। तो इससे क्या होता है ना, हमें पता चलता है एग्जैक्टली कि हमें सेल्स कहाँ से आ रही है, समझ रहे हैं आप लोग, और कौन सा एड ग्रुप यानी कि कौन सी एड हमारी बेस्ट परफॉर्म कर रही है। इसलिए हम दो एड ग्रुप बनाते हैं, बट फिलहाल के लिए आप लोग एक एड ग्रुप बनाना सीखो, थोड़ा बेसिक से स्टार्ट करो एंड then उसके बाद आप थोड़ा एडवांस लेवल पे जाना। उसके बाद हमें ऑप्शन आएगा एक्सटेंशन का। एक्सटेंशन क्या होता है, देखो गाइस यहाँ पर शायद ओके ओके एक्सटेंशन है गाइस, इसे कहते हैं एक्सटेंशन। देखो अगर आप लोग बाकियों के ऐड देखोगे, सिंपल एक हेडलाइन है और एक डिस्क्रिप्शन है, एक हेडलाइन है और एक डिस्क्रिप्शन है। लेकिन अगर आप ज़्यादा जगह को घेर लोगे ना तो चांसेस है कि लोग पहले आपकी वेबसाइट पर क्लिक करोगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसने कितनी बड़ी जगह लेके रखा है, बट इन्होंने बहुत छोटी छोटी जगह ली है। मेरा कहने का मकसद ये है कि what is extension. Extension ये होता है कि आप अपने हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन के नीचे और एक हेडलाइन और, और एक डिस्क्रिप्शन लगा दो, ताकि अगर यूज़र यहाँ क्लिक ना करे तो यहाँ कर दे, पर एटलीस्ट वो हमारी तीन हेडलाइन को देखे और उसके बाद ही वो नीचे जाए। तो एक्सटेंशन बनाना गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप बनाते हो ना तो आपको क्लिक अच्छे आएंगे और आपका सीपीसी भी कम होगा। अब देखो गाइस साइट लिंक कैसे क्रिएट करना है, ठीक है। सिंपली आप लोग को यहाँ पर आना है, न्यू साइट लिंक एक्सटेंशन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पर अपने साइट लिंक का टेक्स्ट डालना है। टेक्स्ट क्या है, देखो यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया, ये है साइट लिंक का टेक्स्ट और ये है साइट लिंक का टेक्स्ट। तो हमें एक ऐसा टेक्स्ट अच्छा सा बनाना है, तो हम दो ही साइट लिंक बनाएंगे, आपको भी दो ही साइट लिंक क्रिएट करना है। यहाँ पर चार भी बनते हैं बट दो बेस्ट होगा गाइस, दो से ज़्यादा मत बनाओ, ओके। तो साइट लिंक के टेक्स्ट आखिर कौन-कौन से हो सकते हैं, उसके लिए मैंने आप लोग को यहाँ पर लिस्ट बना के दिया हूँ, ठीक है। आप लोग इसे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या तो हो सके तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। आप लोग ये सब साइट लिंक के टेक्स्ट को यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि फ्री शिपिंग हो गया, organic ingredients, get deal today, ये सब जो भी आप लोग हेडलाइन देख रहे हो ना गाइस, देखो कितनी अट्रैक्टिव है। Risk free product, hundred percent satisfaction guarantee, made in USA या तो मेड इन यूके, जो भी आपको डालना हो, fifty percent high discount, easy to use, limited time offer, ये सब आप लोग जो है ना यहाँ, यहाँ यूज़ कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर जाएंगे साइट लिंक पर, इसमें से कोई एक अच्छा सा कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। जैसे कि देखो sixty days money back guarantee, तो हम लोग यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं, एक सेकेंड, अगर आपके प्रोडक्ट में मनी बैक गारंटी है तो आप लोग वो भी हेडलाइन डाल सकते हो। देखो गाइस याद रखो, इसमें से जो भी आप सिलेक्ट करोगे ना, देख लेना पहले क्या आपका प्रोडक्ट वो चीज़ यूजर को प्रोवाइड कर रहा है या नहीं कर रहा है। पता चल रहा है आप डाल रहे हो twenty four hours customer support, but customer support ही नहीं है या कम है। थोड़ा सोच समझ के, अगर वो झूठ साबित हो गया ना तो गूगल ऐड आपका बैन हो जाएगा। तो सोच समझ के यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। तो मैं ये कॉपी करता हूँ, सिक्सटी डेज मनी बैक, यहाँ पर जाता हूँ साइट लिंक टेक्स्ट में पेस्ट करता हूँ और ऐसी एक दूसरा सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और Limited Time OFFER इसे सिलेक्ट किया और यहाँ पर सेकंड साइट लिंक पे आपको पेस्ट करना है। अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी सेम वैसी गाइस, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन यहाँ से उठा लो, ठीक है। फिलहाल मैं इस पार्ट को थोड़ा सा स्किप करूंगा बिकॉज मैं अभी डिस्क्रिप्शन ढूंढूंगा और एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन वहाँ पर पेस्ट करूंगा, ठीक है। ओके सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ चेंजेस किया हूँ, ठीक है। साइट लिंक टेक्स्ट पे मैंने डाला मनी बैक गारंटी, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिखा sixty days money back guarantee for limited users. दोनों डिस्क्रिप्शन में आपको डालना है और बहुत ही कम स्पेस दिया गया है इसमें, सिर्फ और सिर्फ थर्टी फाइव, तो आप लोग उस हिसाब से डालिए, ठीक है। सेकंड साइट लिंक में मैंने डाला Limited Time OFFER, डिस्क्रिप्शन में offer valid till night, description two में हरी अप, ठीक है। तो आप लोग देखना, आप लोग जो भी टेक्स्ट डालोगे ना उसके हिसाब से डिस्क्रिप्शन डालना है।
नोटिस करो मनी बैक गारंटी, तो, तो मैंने मनी बैक गारंटी को लेकर डिस्क्रिप्शन डाला फॉर लिमिटेड यूजर्स। लास्ट में आपको क्या करना है, आपकी वेबसाइट की लिंक डालना है। अब आपको यहाँ पर पता चलेगा कि आखिर मैंने ये दो पेज आपसे क्यों बनवाया, ठीक है। अगर देखो मैं होम पर जाता हूँ, ठीक है, तब भी सेम पेज है, प्राइसिंग पे जाता हूँ, ठीक है, तब भी सेम पेज है, और बाय नाउ पे जाता हूँ तब भी सेम पेज है। तो मैंने आखिर दो पेज ऐसा एक्स्ट्रा क्यों बनवाया, अब आपको समझेगा। मैं होम पेज पर आता हूँ, ठीक है। देखो ये लिंक तो हम लोग ने फाइनल यूआरएल में डाल दिए, बट अब प्राइसिंग पे जाओ आप लोग, आप लोग ने जो भी नाम डाले हो मैंने पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ। प्राइसिंग पर जाओ, सिंपली लिंक को कॉपी करो। मैं ये दो इसीलिए आप लोग से बनवाया ताकि हमें जो है ना अलग अलग यूआरएल हमें मिल जाए, इसीलिए मैंने आप लोग से ये दो पेज एक्स्ट्रा बनवाया सेम। अगर मैं बाय नाउ पे क्लिक करता हूँ तो हमारा यूआरएल चेंज हो जाएगा, यहाँ पर बाय नाउ. प्राइसिंग पे जाता हूँ तो यहाँ पर प्राइसिंग लिख के आएगा। क्योंकि क्या होता है ना कि आपने जब आप ऐड बना रहे थे तो वहाँ पर आपने जो यूआरएल डाले हो ना वो सेम यूआरएल आप लोग साइट लिंक पर नहीं डाल सकते हो। दैट्स द रीज़न मैंने आप लोग से दो पेज अलग से बनवाया। तो प्राइसिंग पर जाओ, आपने जो भी पेज बनाया इसे कॉपी करो और यहाँ पर फाइनल यूआरएल में पेस्ट कर दो। अब वापस जाओ, बाय नाउ पे जाओ, इसे क्लिक करो, कॉपी करो और पेस्ट कर दो। अब गाइस देखो एक चीज़ याद रखना, ठीक है, अगर आप यहाँ पर प्राइसिंग लिखे हो ना तो मैं यहाँ पर प्राइसिंग भी लिख सकता हूँ। प्राइसिंग के नीचे भी सही लग रहा है, sixty days money back guarantee for limited users, limited time offer, यहाँ पर मैं बाय नाउ का डाल सकता हूँ, कोई इशू नहीं। तो ट्राई करना, ऐसा ज़रूरी नहीं है। या तो एक और काम कर सकते हो आप लोग, जो आप टेक्स्ट डाल रहे हो ना, जैसा कि गेट डील टुडे, अगर आप ये टेक्स्ट डाल रहे हो इसे कॉपी करो और यहाँ पर पेस्ट कर दो ना, बाय नाउ की जगह आप गेट डील टुडे लिख दो। अगर आपने मेरी पुरानी सब वीडियोस देखोगे तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इसे कैसे चेंज करना है। ओके, देखो ज़्यादा डीप में मत जाओ, इन शॉर्ट बस ये दो पेज बना लेना एक्स्ट्रा। ये मैंने जो नाम दिया हो ना, ये नाम में से कोई भी दो नाम सिलेक्ट करना, यहाँ पर प्राइसिंग की जगह वो लिख देना, बाय नाउ की जगह वो लिख देना, ठीक है। फिर लिंक को कॉपी करना, यहाँ पर अपनी साइट लिंक क्रिएट कर लेना, दैट्स इट. कोई भारी काम नहीं है। I know अगर आप बिगनर हो, अगर स्टार्ट कर रहे हो तो थोड़ा डिफिकल्टी आ रही होगी, कई चीज़ें हो सकते हैं। देखो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आप लोग को अच्छे से समझाने की, लेकिन चांसेस है कि स्टिल आपको थोड़ा बहुत समझ में ना आए। यहाँ पर अब आपको कुछ नहीं करना है, सेव पर क्लिक करो, हमारी साइट लिंक क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर देखो कितनी साइट लिंक है हमारी, छः साइट लिंक है। आ, ये तो मेरी पहले है, आपने अगर फर्स्ट टाइम बनाया है तो यहाँ पर आपको दो लिखा हुआ होगा, टू साइट लिंक्स। तो यहाँ पर आप दोनों को सिलेक्ट कर लो। प्राइसिंग को सिलेक्ट कर लिया मैंने, लिमिटेड टाइम ऑफर को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद नीचे आना है आपको, ठीक है। देखो प्रीव्यू का ऑप्शन है, अगर आप प्रीव्यू पे जाते हो ना तो यहाँ पर दिखा देगा। देखो इसका कैसे दिखा रहा है, affiliate program reviews best high income skills. हमारा कैसे दिखा रहा है, प्राइसिंग लिमिटेड टाइम ऑफर, ठीक है। अब नीचे आते हैं हम। अब यहाँ पर है कॉल आउट एक्सटेंशन, ठीक है। तो हमें ये भी बनाना है, हम हम दो से तीन कॉल आउट एक्सटेंशन बनाएंगे। वो क्या होता है, ये जो आप देख रहे हो ना, इसके नीचे एक और कुछ छोटा छोटा लिख कर आएगा, जिस पर क्लिक तो नहीं कर सकते, लेकिन वो एक तरीके से टेक्स्ट का काम करता है। तो वो लिखने से ना हमारा सीपीसी और कम होएगा और जगह थोड़ी और बढ़ जाएगी। समझ रहे हो आप लोग, मैं आप लोग कितनी चीज़ें बता रहा हूँ गाइस, ये सब चीज़ें जो है ना कोर्स में बताई जाती है।
मैं आप लोगों को फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो अब हम लोग जो है ना कॉल आउट एक्सटेंशन भी बनाएंगे। सो गाइस ये है कुछ कॉल आउट एक्सटेंशन, इसको भी आप लोग कॉपी कर लो, मतलब कि फोटो लेना है फोटो ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो आप लोग ये कुछ कॉल आउट एक्सटेंशन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो ट्राई करना कि आप लोगों ने जो ऑलरेडी साइट लिंक एक्सटेंशन पे यूज़ किया ना वो यूज़ मत करना, क्योंकि इसमें कुछ कुछ सिमिलर है। न्यू कॉल आउट एक्सटेंशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ भी ज़्यादा झंझटमारी वाले काम नहीं है, सिंपली इसे लो, ठीक है। तीन हम बना सकते हैं, जैसे कि एक लर्न मोर वाला बना देते हैं, यहाँ पर आप लोग को सिंपली पेस्ट करना है। एक हम लोग बना देंगे hundred percent money back guarantee और एक हम बना देंगे डिस्काउंट विथ बोनसेस। सेव पर आपको बस क्लिक करना है, बन गया। ये बहुत ईजी होता है कॉल आउट एक्सटेंशन। यहाँ पर आप ये तीनों पर क्लिक कर दो। अब जाना है हमें नीचे, देखो प्रीव्यू करके बता देता हूँ, देख सकते हैं आप लोग कैसा दिख रहा है हमारा learn more, hundred percent money back guarantee और डिस्काउंट विथ बोनसेस। और ये हमारा डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, ये हमारा डिस्क्रिप्शन होगा। मैं इसे हाइड कर देता हूँ। यहाँ पर ये सब एक्सटेंशन हमें नहीं बनाना है, ठीक है, मोर एक्सटेंशन वगैरह सब कुछ नहीं, सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर दो। अगर वीडियो पसंद आता है प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो अगर आप न्यू हो। देखो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ जितना मुझे आता है ना अच्छे से अच्छा, मतलब जाहिर सी बात है अभी बहुत कुछ बाकी है गाइज, लेकिन एक एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए मैं आप लोग को सारी इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ। अब डेली बजट आपका क्या रखना है, देखो यहाँ पर लिखा है डेली बजट कि आप एक दिन में कितना खर्चा करना चाहते हो। मैंने आप लोग को पिछली वीडियोस में बता दिया कि आपका सीपीसी क्या है, उस हिसाब से आप लोग कैलकुलेट कर लो। आप लोग मिनिमम दो हज़ार रुपये रखो अगर आप US, UK, Canada, Australia target कर रहे हो। इंडिया में तो आप लोग तीन सौ रुपये रखो तो भी चल जाएगा, बट जाहिर सी बात है आप बाहर प्रमोट कर रहे हो तो आपको मिनिमम बता रहा हूँ गाइस एटलीस्ट टू थाउजेंड रुपीज़ रखना ही है। देखा जाए तो गाइस पा-, पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार रुपये रखना होता है, बट फिलहाल मैं जो प्रोडक्ट प्रमोट करने वाला हूँ उसमें इतना कुछ कंपटीशन नहीं है, कुछ सीपीसी ज़्यादा हाई नहीं है, तो दो हज़ार रुपये मेरे लिए इनफ है, तो मैं दो हज़ार रुपये रख रहा हूँ। अगर आप हाई ग्रेविटी यानी कि सात सौ ग्रेविटी, पाँच सौ ग्रेविटी वाले प्रोडक्ट प्रमोट कर रहे हो ना, तो आपको डेली का बजट दस दस हज़ार रुपये रखना होगा। तो आप अपने हिसाब से सोचिए इस बारे में। अगर आप मुझे Instagram पे मैसेज करोगे गाइस ज़रूर से मैं आपकी हेल्प करूँगा, बट मैं अपने लिए फ़िलहाल दो हज़ार रुपये रख रहा हूँ, ठीक है। मतलब कि एक दिन में मैं दो हज़ार रुपये पे करूँगा और दो हज़ार रुपये में हो सकता है मुझे कितनी क्लिक आ जाएगी। अब मुझे अगर सौ रुपये एक सीपीसी में जा रहा है तो हज़ार में दस क्लिक आ गई मुझे, और दो हज़ार में बीस क्लिक, और अगर वो बीस क्लिक में मुझे एक सेल आती है तो मुझे हो जाएगा प्रॉफिट। मतलब एग्जांपल दिखा रहा हूँ। अब नेक्स्ट पर क्लिक करो, आप अपना डेली बजट डाल दो जो भी आपका बजट है, but please minimum at least दो हज़ार रुपये आपको डालना है। और अब सिंपली आप लोग यहाँ पर पब्लिश कैंपेन पर क्लिक करना है। ये फिक्स इट को इग्नोर करो अगर आपको ये लिख कर आ रहा है कि और एक्सटेंशन को ऐड करो, ये सब कुछ नहीं, पब्लिश कैंपेन पर क्लिक करो। देखो गाइस जब आप लोग इस पेज पे आओगे ना तो हो सकता है आपको कुछ एरर दिखाए। अगर एरर दिखा रहा है ना तो वहाँ पर फिक्स इट का ऑप्शन होगा, फिक्स इट पे जाना और जो भी एरर दिखा रहा है ना गूगल, जस्ट उसको सॉल्व करना। नहीं समझ में आ रहा होगा Instagram पे मुझे मैसेज करना, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी हेल्प करने की। तो गाइस हमारा कैंपेन क्रिएट हो चुका है। अब चलते हैं हम लोग google ads पर।
ठीक है। गूगल एड्स पर यहाँ पर क्लिक कर देना और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है कैंपेन पर, ठीक है। कैंपेन पर जाओ और कैंपेन पर जाने के बाद आपको अपना कैंपेन सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आपकी कोई पुरानी ऐड रन है तो प्लीज़ स्टॉप कर देना, ठीक है। अब देखो ये है मेरी ऐड, मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अब जो है ना मैं अपने कैंपेन पे आ चुका हूँ। अब कैंपेन पे आने के बाद ये है ऐड ग्रुप, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था हम जितने चाहे ऐड ग्रुप बना सकते हैं, ठीक है। एक ऐड ग्रुप रिव्यू के लिए, एक ऐड ग्रुप बाय के लिए, मतलब अलग अलग ऐड हो जाएगी ये। अलग अलग कीवर्ड पे हम ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, किसी को रिव्यू पे टारगेट करेंगे तो किसी को बाय पे। तो मैंने ऐड ग्रुप बनाया तो नहीं, दो ऐड ग्रुप जिसकी मैं बात कर रहा था, बट अगर आपको बनाना है ना सिंपली यहाँ पर आना, प्लस पर क्लिक करना, ठीक है। प्लस पर क्लिक करने के बाद आपको अगेन यहाँ पर कीवर्ड का ऑप्शन देगा, तो आप क्या करना, यहाँ पर आना, ठीक है, अपने एक दूसरे कीवर्ड को कॉपी करना, सबका अलग अलग बनाया करो, ठीक है। रिव्यू वाले कीवर्ड्स अलग रखना, बाय वाले कीवर्ड्स अलग रखना, जैसे कि बेस्ट मोबाइल फ़ोन्स, तो जो बेस्ट वाले कीवर्ड है वो अलग रखना, आपके हिसाब से अलग अलग एक कैटेगरी बना देना। और फिर गाइस वही सब करना, ग्रुप अपना ऐड ग्रुप नाम डालना, ऐड ग्रुप टू चलेगा, यहाँ पर आप कुछ नहीं डालना है, सिंपली यहाँ पर इसे पेस्ट कर देना अपने कीवर्ड को। जैसे आप कीवर्ड को पेस्ट करोगे नीचे जाना और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना, आपका ऐड ग्रुप बन जाएगा, ठीक है। जब आपका ऐड ग्रुप बन जाएगा ना, चलो मैं सेव एंड कंटिन्यू कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर ये क्रिएट ऐड का बोलेगा, तो अगेन आपको यहाँ पर आपकी ऐड बनाना है, ठीक है। जैसा मैंने आप लोग को पहले बताया, देखो यहाँ पर ऑलरेडी बना हुआ है साइट लिंक एक्सटेंशन और कॉल आउट एक्सटेंशन, ये आपको अगेन बनाने की जरूरत नहीं है, एक बार आप बनाओगे ना ये बन जाएगा। बस आपको लिंक चेंज करना होगा अगर आप कोई न्यू ऐड क्रिएट कर रहे हो तो। ऊपर आओ, यहाँ पर वही आपका फाइनल यूआरएल डाल देना, अपनी हेडलाइन डाल देना, अपना डिस्क्रिप्शन डालना। याद रखिए, देखो हमने यहाँ पर क्या लिखे थे, क्लिक वेल्थ सिस्टम रिव्यू। कौन सा कीवर्ड था हमारा, ये वाला कीवर्ड था। वैसे तो हम लोगों ने सारे कीवर्ड डाले, बट एग्जाम्पल लो, हमने ये वाले कीवर्ड में हेडलाइन क्या लिखे, click wealth system review. But अगर आप बाय नाउ वाले कीवर्ड पे टारगेट कर रहे हो ना ऑडियंस को, ये वाले, तो यहाँ पर हेडलाइन थोड़ी चेंज कर दो। क्या लिखो, ऐसा देखो, बाय क्लिक वेल्थ सिस्टम 2022, समझ रहे हो आप। फिर लिखो स्कैम और लेजिट, रीड बिफोर बाइंग अगर आपको लिखना हो, या तो यहाँ पर लिख दो Limited Time OFFER, ठीक है, और यहाँ पर हरी अप। देख सकते हैं आप लोग गाइस। तो आपको जो है ना कीवर्ड बेस पे हेडलाइन को ढूंढना है, सिलेक्ट करना है। रिव्यू वाले कीवर्ड पे रिव्यू लिखो हेडलाइन में, बाय वाले कीवर्ड पे आपको बाय लिखना है, सिंपल। देखो मैं अगर click wealth system review search कर रहा हूँ गूगल पर और आपकी वेबसाइट तक आता हूँ और वहाँ लिखा है बाय, तो मुझे, मुझे तो रिव्यू देखना है ना, तो मैं बाय नाउ वाली लिंक पर क्यों क्लिक करूँगा। अब एग्जाम्पल लो कि मुझे जो है प्रोडक्ट को बाय करना है। अब मैं सर्च करता हूँ गूगल पे बाय क्लिक वेल्थ सिस्टम और मैं आता हूँ और आपकी ऐड मुझे दिखाई दे रही है जहाँ पर क्या लिखा है, क्लिक वेल्थ सिस्टम रिव्यू। अब मैं रिव्यू क्यों देखूंगा भाई, मुझे तो बाय करना है ना। मैं फिलहाल कैंसिल करता हूँ। देखो अब अगर आपको कोई ऐड ग्रुप को डिलीट करना है, अगर आपसे बन गया हो तो इध-, इधर आओ, एडिट पर जाओ, रिमूव कर दो। अब कुछ और चेंजेस करना है, कुछ और चेंजेस कैसे करना है मैं आप लोग को बताता हूँ। सिंपली आप लोग को यहाँ पर आना है ऑडियंस पर, ठीक है। ऑडियंस पर आने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है एज, जेंडर, हाउस होल्ड इनकम। आप लोग को यहाँ पर एडिट डेमोग्राफिक्स पर क्लिक करना है और एड ग्रुप जो भी आप जिस एड ग्रुप को एडिट करना चाहते हैं, ठीक है, उस एड में जाना। मैंने एक ही एड ग्रुप बनाया हो तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है। अगर आपने दो बनाए तो पहले एड ग्रुप वन को एडिट करना, फिर एड ग्रुप टू को। अब देखो ऑडियंस में मैं क्यों आया और एडिट डेमोग्राफिक्स पे क्यों क्लिक किया, एज, जेंडर, हाउस होल्ड इनकम क्या है, मैं आप लोगों को वो समझाता हूँ। मैं जो प्रोडक्ट प्रमोट कर रहा हूँ ना, मैं चाहता हूँ कि वो प्रोडक्ट सिर्फ मेल को दिखाई दे, तो मैं यहाँ पर सिर्फ मेल सेलेक्ट करूँगा, बिकॉज मुझे मालूम है कि मेरे प्रोडक्ट को ना जल्दी फीमेल लोग नहीं लेते, तो मैं सिर्फ मेल सेलेक्ट करूँगा। अब अगर आपका वेट लॉस वाला प्रोडक्ट है तो आप क्या करना, फीमेल और मेल दोनों रहने देना। लेकिन अगर आपका वेट लॉस प्रोडक्ट है तो आप सोचो कि आपके प्रोडक्ट को कौन सी एज ग्रुप वाले लेंगे, क्या वो अठारह से चौबीस साल के लेंगे? नहीं, जल्दी वो लोग नहीं लेते। सबसे ज़्यादा कौन लोग लेते हैं? देखो मैं इसे अनटिक कर देता हूँ, फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव के ऊपर ये लोग मेडिसिन ज़्यादा लेते हैं। तो मैं क्या करूँगा, इसे सिलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर आप इनकम सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब टॉप टेन यानी कि काफ़ी अमीर लोग, इलेवन टू ट्वेंटी परसेंट यानी कि उससे थोड़े कम, फिर उससे थोड़े कम, उससे थोड़े कम। तो इसे आप लोग एटलीस्ट ना यहाँ तक, ठीक है, इससे आप लोग यहाँ तक के रखो क्लिक, बस फोर्टी परसेंट तक, ओके। ये चारों को बस आप टिक रखो, मैं जैसा बता रहा हूँ आप लोग वैसे ही करो। अब मेरे प्रोडक्ट की मैं बात करता हूँ। मेरा प्रोडक्ट मेल और फीमेल दोनों ही ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कौन लेता है, मेल। बट सर्च वॉल्यूम कम है तो मैं मेल और फीमेल दोनों रखूँगा। एज, एज क्या रखना है मुझे, देखो एटीन टू थर्टी फोर, बिकॉज मुझे मालूम है गाइस कि ये लोग, ये जो बड़ी एज के लोग हैं ना, ये लोग एफिलिएट ये सब नहीं करेंगे, मतलब मैक्सिमम ये एज के लोग ये सब नहीं करते। कौन सी एज के लोग ज़्यादातर एफिलिएट में इंटरेस्ट रखते हैं? अठारह साल से लेके थर्टी फोर तक के। तो मैंने गूगल को क्या बताया, मेरी एड फीमेल और मेल दोनों को दिखाई देने चाहिए, ठीक है। मैं अननोन पे भी सिलेक्ट कर देता हूँ। जो उनकी एज होना चाहिए वो अठारह से चौंतीस साल यानी कि एटीन टू थर्टी फोर होनी चाहिए। उससे ज़्यादा अगर उनकी एज है तो मेरी एड उनको मत दिखाना। सो गाइस, अब आप जो भी प्रोडक्ट प्रमोट करने वाले हो आप अपने हिसाब से टारगेटिंग कर लेना और सेव डेमोग्राफिक्स में क्लिक करना है। अब क्या होगा, मैंने जो टारगेटिंग बताया ना गूगल को, गूगल उन्हीं लोगों को मेरी ऐड दिखाएगा। गाइस अब आपको आना है डिवाइसेस पर, ठीक है। शो मोर का ऑप्शन आएगा, शो मोर पे करना, डिवाइसेस पर आना। अब डिवाइसेस में मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मोबाइल, कंप्यूटर और टैबलेट्स, ये तीन ऑप्शन हमें गूगल देता है। टैबलेट को तो आप लोग हटाई दो, बिकॉज देखो हम लोग ने जो है ना यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इन सबको टारगेट किया है। अब वहाँ पर लोग क्या करेंगे मैं आप लोगों को बताता हूँ। क्लिक वेल सिस्टम मेरा प्रोडक्ट है, तो मोबाइल में सर्च करेंगे। अब कई लोग क्या करते हैं, मोबाइल में जस्ट सर्च करते हैं, क्लिक करते हैं, रिव्यू देखेंगे, लेकिन जल्दी परचेज नहीं करेंगे क्योंकि वो थोड़ा ईजी हो जाता है। ऐसे ही मोबाइल उठाए, रिव्यू पढ़ लिए, हटा दिए। तो हमारा क्या हुआ यहाँ पर, हमारा नुकसान हुआ, हमारा कॉस्ट चला गया बिकॉज उसने हमारी एड पर क्लिक कर दिया। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि मोबाइल फ़ोन्स वालों को मेरी एड दिखाई दे, बिकॉज मुझे मालूम है मोबाइल फ़ोन्स वालों में से दस परसेंट लोग हो गए जो बाय करेंगे, 90% लोग बस आएंगे, क्लिक करेंगे, चले जाएंगे। तो मैं मोबाइल फ़ोन वालों को टारगेट नहीं करूँगा और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी अगर इन कंट्रीज़ में ऐड चलाने वाले हो तो प्लीज़ मोबाइल फ़ोन वालों को टारगेट मत करना, ना ही टैबलेट वालों को। आपको टारगेट करना है सिर्फ कंप्यूटर वालों को, बिकॉज कंप्यूटर में क्या होता है ना, मैक्सिमम लोग मैं परचेस करेंगे आपका प्रोडक्ट, बाकी लोग भले बैक कर देंगे। आप लोग जितने भी वीडियोस देखोगे यूट्यूब पे, मैक्सिमम, मैक्सिमम अफिलिएट मार्केटर्स जो है ना मोबाइल फ़ोन्स और टैबलेट्स को हटा देते हैं, सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर रखते हैं। तो आपको हटाने के लिए क्या करना है, यहाँ पर आओ, इस पेंसिल पर क्लिक करो, इंक्रीज पर जाके डिक्रीज करो और 100% पर क्लिक कर दो और सेव करो, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को मोबाइल फ़ोन्स पर आना है, यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक करना है, इंक्रीज की जगह डिक्रीज करना है और 100%। डिक्रीज मीन्स क्या हो गया कि हमने गूगल को कह दिए कि भाई हमारी ऐड जो है ना मोबाइल फ़ोन्स और टैबलेट वालों को दिखाना ही नहीं, सिर्फ किसको दिखाना, कंप्यूटर्स वालों को। मैं क्या करता हूँ ना, मैं यहाँ पर एडिट पर जाता हूँ, कंप्यूटर में इंक्रीज ही रखता हूँ बट इंक्रीज 100% कर देता हूँ। मतलब कि मैं यहाँ पर गूगल को कह रहा हूँ कि भाई मेरी ऐड जो है ना सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर वालों को ही दिखा, तो मैं हमेशा इंक्रीज पर जाके 100% करता हूँ और सेव कर देता हूँ। तो अब क्या होगा, एज जेंडर वगैरह आपने बता दिए गूगल को, उसके बाद आपने गूगल को क्या बताया कि मोबाइल फ़ोन्स और टैबलेट वालों को मेरी ऐड मत दिखाना, सिर्फ कंप्यूटर वालों को दिखाना। सो गाइस, हमारी ऐड सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है, हमने हर चीज़ कर दी है। हम होप सो आप लोग भी सही तरीके से करें ताकि आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स आए, वो भी कम से कम सीपीसी में। अब सिंपली अगेन मैं एक बार गूगल ऐड पर आ जाता हूँ, यहाँ पर आप लोग क्लिक करो, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको जब भी आपका कैंपेन चेक करना है ना कि मतलब कितना कॉस्ट जा रहा है, ठीक है, आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो, ठीक है। कैंपेन पे जाना, कैंपेन पे जाने के बाद आप लोग यहाँ पर आना और जब आप आगे जाओगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिखा देगा कि आपका कितना पैसा कटा है, ठीक है। ये मैंने ऐड जो है ना यूट्यूब पे रन किया था, तो यह है कॉस्ट पर व्यू, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मुझे एक व्यू पर मेरा कितना पैसा कट रहा था, ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव रुपीज़। तो ऐसे ही ना यहाँ पर सीपीसी का ऑप्शन होगा आपको, ठीक है, वहाँ पर आपको दिखा देगा कि आपका कॉस्ट पर क्लिक कितना कट रहा है। जैसे कि यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा कि आपका जो कॉस्ट पर क्लिक है वो सौ रुपये आ रहा है, दो सौ रुपये आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको टोटल कॉस्ट बता देगा कि अभी तक आपके कैंपेन में कितना खर्चा हुआ है, ठीक है, आपको कितने इंप्रेशन आए हैं यहाँ पर बता देगा, कितना इंटरेक्शन हुआ है, उसके अलावा कन्वर्जन क्या है, ठीक है, आपका सीपीसी कितना जा रहा है, आपको बस वो देखना है तीन दिन तक। अगर आपके प्रोडक्ट पे आपको प्रॉफिट दस हज़ार रुपीज़ का मिल रहा है तो आप जो है ना आठ हज़ार रुपीज़ तक के ऐड को चलाओ, ठीक है, या तो दस हज़ार रुपीज़ तक के चला दो। अगर एक भी सेल नहीं आती है तीन दिन में, ऐड को स्टॉप कर दो, बिकॉज देखो दस हज़ार रुपये से हो उसमें भी अगर आप एक भी सेल नहीं आ रही है ना, तो इट मीन्स या तो प्रोडक्ट बेकार है जो आपने प्रोडक्ट चूज़ किए है, या तो फिर आपका लैंडिंग पेज बेकार है। दोनों में से कोई एक चीज़ हो सकती है, या तो आपने ऐड अच्छे से क्रिएट नहीं की हो, ये तीसरी चीज़। बट जैसे कि मैंने कहा कि गूगल एड्स परफेक्ट ट्रैक नहीं करता है, कुछ ना कुछ इशू होगा ही, तो ट्राई करना कि आप लोग जो है ना ClickBank से ही देख लो कि आपको सेल आई है या नहीं आई है। ऑल्सो गाइस, हमारी जो ऐड है वो अभी रिव्यू में गई है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। सिंपली आप लोग कैंपेन में जाना है, ठीक है। कैंपेन पे जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अपना कैंपेन सेलेक्ट करना है, क्लिक वेल सिस्टम जो भी आप लोग का होगा, और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर जाना है ओवरव्यू पर। ओवरव्यू पर जाने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारी ऐड जो है अभी रिव्यू में गई है, लिखा है typically takes one to two days, मतलब ये कह रहा है एक से दो दिन लगता है ऐड को रिव्यू होने में, लेकिन मैं आप लोग को बता दूं एक दिन के अंदर हो जाता है, मेरा तो कई बार आधे घंटे में ही हो जाता है। तो जो ग्रीन सर्कल आप लोग देख रहे हैं ना, जैसे ही यहाँ पर पहुंच जाएगा ना, ads will be shown to customers, it means आपकी ऐड जो है स्टार्ट हो चुकी है और अब जो है आपकी ऐड लोगों को दिखाई दे रही है। बाकी गाइज अब आप लोग जाइए अपना कैंपेन क्रिएट कीजिए, अपनी एक अच्छी सी ऐड क्रिएट कीजिए। बजट तो देखो लगेगा ही। ऑर्गेनिक मेथड भी मैं जल्द ही लाने वाला हूँ गाइस, जहाँ पर मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे ऑर्गेनिकली, कैसे ऑर्गेनिकली आप जो है अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने सिर्फ एक वीडियो से, इसी चैनल पर मैंने सिर्फ एक वीडियो से ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ कमाया, वो भी बिना कोई प्रोडक्ट को प्रमोट किए, मतलब कि मैंने मुंह से बोला भी नहीं कि खरीदो। तो वो वाला ऑर्गेनिक मेथड मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ। सो गाइस बहुत ही जल्दी काफ़ी कुछ वीडियोस आने वाले हैं। अब बस मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि अगर आपको कुछ भी इशू आता है आप लोग मुझे Instagram पे मैसेज करो, पूछो, मैं आप लोगों को जरूर रिप्लाई करूंगा। फॉलो कर लो मेरे Instagram आईडी को। और अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दो लाइक, तोड़ दो लाइक बटन को भाई, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन भी दबा लो ताकि मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूँ आप लोग को नोटिफिकेशन आ जाए। और बस हो सके तो इस वीडियो को शेयर करना। Thank you so much guys. ये सीरीज यहीं पर खत्म होती है। अगर मुझे ऐसा लगा कि कोई एक्स्ट्रा वीडियो और आ सकता है तो मैं अपलोड करूँगा, बट फिलहाल ये सीरीज़ यहाँ पर खत्म होती है। सो बस गाइस आज का ये वीडियो यहीं पर खत्म होता है, ये सीरीज़ यहीं पर खत्म होती है। Thank you so much, आप लोगों ने इस सीरीज़ को पूरा यहाँ तक देखा, वैल्यू मिली हो तो लाइक और सब्सक्राइब। बाय।